हरे कृष्णा। तो भगवान जगन्नाथ कलयुग के भगवान हैं। हर युग में भगवान आते हैं, संभवामी युगे युगे। मगर साथ में भगवान को त्रियुगी भी बोला गया है। त्रियुगी मतलब तीन युगों में आते हैं। तो सतयुग में भी आए, त्रेता युग में भी आए, द्वापर युग में आए, अपने पर्सनल फॉर्म में आए, मगर कलयुग में आए हैं जगन्नाथ स्वामी के रूप में, अपने विग्रह रूप में, दारू ब्रह्म के रूप में। तो आज हम उन जगन्नाथ स्वामी के जो मंदिर है, जगन्नाथ मंदिर, उसकी चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से अंदर वहाँ पर विजिटिंग प्लेसेस हैं और क्या रहस्य हैं, क्या सीक्रेट्स हैं जगन्नाथ मंदिर के, जो वहाँ के पंडों ने बताए हैं, हमारे आचार्यों ने बताए हैं। तो इसको श्री मंदिर बोला जाता है। श्री मंदिर, श्री मंदिर मतलब लक्ष्मी जी का मंदिर है, वो लक्ष्मी जी का घर है जिसमें जगन्नाथ जी को वे राजा गया है। तो जगन्नाथ जी अपने ससुराल में रहते हैं, अपना घर नहीं है उनका ना। पूर्ण वैराग्य की मूर्ति है। तो बोले जहाँ मुझे ठहराओगे वहाँ मैं ठहर जाऊँगा। तो लक्ष्मी जी के घर में रहते हैं, घर जमाई बन के रहते हैं, इसलिए उनका ज़्यादा मन भी नहीं लगता वहाँ। अब सब कुछ वहाँ पे ससुर जी हैं ना, उन्हीं का दिया हुआ है, और अकेले नहीं रह रहे ना, भाई बहन के साथ रह रहे वहाँ। तो बार बार उनको बहुत शर्म लगता है ना कि इस थोड़ा बाहर निकलूँ मैं यहाँ से। तो कुछ प्रेयर प्रार्थना बोलते हैं, मेरे पीछे आप बोला बोलिए। जय कृष्ण जगन्नाथ, जय वैकुंठ नाम धृक, जय देव कृपा सिंधु, जय लक्ष्मी पते प्रभु, जय नीलांबुज श्यामा, नील जीमुत सिम सन्निभा, जय पद्मा धरित्रभ्याम निषेवित पराम्बुजम, जनार्दन जगत बंधु शरणागत पालका, त्वं दास दास दासानां दासत्वं देहि मे प्रभु। नीलाद्रु शंख मध्ये शतदल कमले रत्न सिंहासनस्थो सर्व अलंकार युक्तंग नवघन रुचिरं संयुक्तं चग्रजेन भद्राभ्यं वाम भागे रथचरणयुक्तं ब्रह्मा रुद्रे इंद्रबंधम वेदानं सार्मीशं स्वजन परिवृतं दारु ब्रह्म नमामि ब्रह्म दारु नमामि। नीलाचल निवासये नित्यये परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्या श्री जगन्नाथाय ते नमः। तो पुराण बताते हैं कि सतयुग में राजा इंद्रद्युम्न हुआ करते थे और उनकी तीव्र इच्छा थी जगन्नाथ जी का दर्शन करने की। नील माधव का दर्शन करना चाहते थे, मगर नील माधव तो ओझल हो गए थे, अंतर्ध्यान हो गए थे। तो उन्होंने बताया था कि मैं दारू ब्रह्म के रूप में आऊँगा। तो विग्रह की स्थापना हो, विग्रह कार्व कर्व हो कार्व हो चुके हैं। अब विग्रहों की स्थापना करनी है तो उसके लिए किसको बुलाना है? ब्राह्मण को बुलाना है। और सबसे बड़े ब्राह्मण कौन है? ब्रह्म जानाति इति ब्रह्म, ब्राह्मण स्वयं ब्रह्मा जी हैं जो ब्रह्म को जानते हैं। तो ब्रह्मा जी का आह्वान करने के लिए ब्रह्मलोक पहुँच गए इंद्रद्युम्न महाराज। और इसमें क्या हुआ? अब ब्रह्म जी का टाइम तो अलग है, तो यहाँ तो बहुत सारे युग बीत गए। तो फिर ब्रह्मा जी को लेके आते हैं इंद्रद्युम्न महाराज और जगन्नाथ जी की स्थापना कराते हैं। तो तब से ये मंदिर का निर्माण हुआ था। महाराज इंद्रद्युम्न ने जगन्नाथ जी को स्थापित किया था इस मंदिर में। तो बहुत ही पुरातन है, 150 मिलियन ईयर्स, 150 मिलियन साल से यहाँ पर जगन्नाथ जी की सेवा अर्चना हो रही है। हाँ, मंदिर का जो स्ट्रक्चर है वो बदलता हो जा सकता है, तो उसमें रिस्ट्रक्चरिंग हो जाती है, रिपेयरिंग हो जाती है, मगर जगन्नाथ जी की जो पूजा अर्चना है वो इसी स्थान पर बहुत लंबे समय से हो रही है। तो ये बहुत ही पौराणिक मंदिर है जगन्नाथ मंदिर। फिर आगे चल के समय के साथ क्या होता है, सब धूमिल होने लग जाता है। तो ऐसे जगन्नाथ जी का मंदिर भी बालू में धंस गया बाद में जाकर, और फिर आगे चल के इसका जीर्णोद्धार होता रहा समय समय पर। तो ये जो मंदिर है ये किसी सीमेंट से नहीं बना है, न सरिये से नहीं बना है, किससे बना है? काले पत्थर से बना है, काले पत्थर से निर्मित है ये। तो देखिए क्या टेक्नोलॉजी, उस समय ना चूना था ना कुछ था, वो जो पत्थर है अभी तक आ, वो पत्थर वहाँ पे पाए जाते हैं। और पांडव भी आए थे इस स्थान पर, भगवान श्री कृष्ण भी आए थे, चैतन्य महाप्रभु भी आए थे। तो बहुत ही पावन स्थान है, बड़े बड़े महापुरुषों का, भगवान का स्वयं यहाँ पर आगमन हुआ है इस स्थान पर। तो ये जो जगन्नाथ मंदिर है बड़ा विशाल है, दस एकड़ भूमि में ये बना हुआ है।
और इसके दो बाउंड्रीज हैं, एक आउटर बाउंड्री है और एक इनर बाउंड्री है। जो आउटर बाउंड्री है उसको बोला जाता है मेघनाथ प्राचीर। नोटबुक लाए आप लोग? याद रहेगा? कितने लोग लाए नोटबुक? वहाँ रूम पे नहीं, यहाँ पे बोले पढ़िए, रूम पे पढ़िए, तो नोट कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगे। आगे चल के वहाँ जाके बता सकते हैं भक्तों को जो नहीं आ पाए हैं, ताकि उनके हृदय में भी इच्छा जागृत हो, आप उनको स्वीकृति दे पाएँ और जगन्नाथ जी का सौभाग्य उनको प्रदान कर पाएँ। तो मेघनाथ प्राचीर ये आउटर बाउंड्री है, इसको बाहरी बेड़ा बोला जाता है। और जो इनर बाउंड्री है वो है कूर्म प्राचीर, आंतरिक बेड़ा। तो बाहर का जो बेड़ा है ना वो साढ़े छः फीट चौड़ा है, सोचिए साढ़े छः फीट उसका मोटाई है और बाईस फीट ऊंचा है वो। और जो अंदर वाला बाउंड्री है वो पाँच फीट चौड़ा है और उन्नीस फीट ऊंचा है। और जो जगन्नाथ मंदिर की ऊंचाई है वो है टू सेवेंटी फोर फीट, इतना बड़ा जगन्नाथ मंदिर का जो स्ट्रक्चर है। तो इस स्थान पर भगवान विराजमान है। शास्त्रों में, पुराणों में वर्णन आता है कि एक नील सागर है ना, नील सागर के निकट एक नील पर्वत है। उस नील पर्वत के अंदर एक नील कंदर है, एक केव है, और नील कंदर के अंदर नील माधव विराजमान है और पूरे जगत को वो दर्शन देते हैं और दर्शन मात्र से सबका उद्धार हो जाता है। तो इस जगन्नाथ मंदिर के चार द्वार हैं, फोर एंट्री एग्जिट डोर्स हैं, east gate, south gate, west gate और नॉर्थ गेट। तो जो मुख्य द्वार है उसको सिंह द्वार बोला जाता है, वो पूर्वी दिशा पे है, ईस्ट गेट है वो। सिंह द्वार मतलब वहां पे लॉयन सिंह की वहां मूर्तियां लगी हुई हैं। और ये मोक्ष प्रदान करने वाला है, जो हर अलग-अलग गेट है वो अलग-अलग वस्तु प्रदान कर सकता है, अलग-अलग पुरुषार्थ प्रदान कर सकता है। तो जो सिंह द्वार है वो मोक्ष प्रदान कर सकता है, मतलब जो सिंह द्वार के अंदर चला गया उसको मोक्ष मिलना तो निश्चित है। तो ईस्ट गेट सिंह द्वार, फिर साउथ गेट है उसको अश्व द्वार बोला जाता है। अश्व मतलब घोड़ा, तो वहाँ घोड़े की प्रतिमूर्तियां हैं और ये काम का सूचक है। हॉर्स क्या होता है, बड़े पैशनेट होते हैं, तो ये काम प्रदान करता है। फिर है नॉर्थ गेट।
वो है फिर sorry west gate, west gate व्याघ्र, व्याघ्र द्वार बोला जाता है, टाइगर, ये धर्म का प्रतीक है। और फिर है नॉर्थ गेट, उत्तर द्वार, इसको हस्ती द्वार बोला जाता है, एलिफेंट की बड़ी बड़ी प्रतिमूर्तियां यहाँ, और ये अर्थ दे सकता है। तो इस प्रकार धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष चारों पुरुषार्थ केवल मंदिर के एंटर करने से आपको मिल जाएंगे। तो जैसे हमने बताया था कि मुक्ति तो एक साइड प्रोडक्ट है Jagannath Puri का ना, तो ये तो आपको वैसे ही मिल जाएगा, कोई बहुत बड़े इसमें प्रयास करने की आवश्यकता नहीं, कोई प्रयत्न नहीं मांगते हैं। Jagannath Puri में आ गए तो मुक्ति तो मिल ही जानी है, मुक्ति के साथ ये बाकी चीज़ें मिल जाएंगी, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। मगर जो भक्त हैं वो क्या चाहते हैं, ये चारों पुरुषार्थ नहीं चाहते हैं। जो हमारे पुराने वैदिक शास्त्रों में जिसका जो, जो वर्णन किया है, जिसका फल है, भक्त क्या चाहते हैं? पंचम पुरुषार्थ, और वो है भक्ति। तो जो इन चारों द्वारा से प्रवेश करता है और फिर जाके jagannath जी का दर्शन करता है तो उसको भगवान की प्रेम भक्ति प्राप्त होती है। कुछ लोग को लगता है बस हम तो अंदर चले गए जी, हमने अर्जित कर लिया। जैसे कई बार लोग आईआईटी में जाते हैं ना, उनको लगता है आईआईटी क्रैक कर लिया बस हम, अब हम सफल हो गए, हमने फोड़ा फाड़ी मचा दी, वी हैव क्रैक्ड आईआईटी। अरे भैया बाहर भी तो निकलना है, हाँ, अंदर जाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, मगर वहां से सफल होके निकलना वो जीवन का लक्ष्य है। तो ऐसे ही आप इन द्वारों से अंदर गए तो साइड प्रोडक्ट मिल गए आपको, मगर अब क्या है, हमारा जो पूर्ण गोल है उसको अर्जित करना है, jagannath जी का दर्शन करना है। मगर jagannath जी का दर्शन कैसे करेंगे हम? सीधा नहीं जाएंगे उनके पास, बहुत सारे और भक्तों का आश्रय लेते हुए, उनके निजी संगियों का आश्रय लेते हुए हम पहुंचेंगे। तो jagannath मंदिर के जस्ट बाहर ही सिंह द्वार पे एक बहुत बड़ा स्तंभ है, उसको अरुण स्तंभ बोला जाता है। यहाँ किसी ने बनाया नहीं है, ये कोणार्क से आया है। कोणार्क का जो मंदिर था वह उसको टूट फूट गया, तो एक राजा वहां कोणार्क से सूर्य नारायण का मंदिर ही पूरा ले आए और ये जो अरुण स्तंभ है वहां से ले आए। तो तब से ये अरुण स्तंभ jagannath मंदिर के सामने है, जो सूर्य नारायण को इंगित करता है। तो ये तैंतीस फीट का है अरुण स्तंभ। और फिर जब आप मंदिर में प्रवेश ही कर रहे हैं तो बाहर ही एक jagannath जी बैठे हैं जिनका नाम है पतित पावन jagannath. पतित पावन jagannath की। देखिए jagannath मंदिर में सब लोग प्रवेश नहीं कर सकते हैं ना, केवल और केवल जो हिंदू जाति के, हिंदू धर्म के हैं उन्हीं को प्रवेश है। अगर आपका चेहरा भी थोड़ा फॉरेनर से मिलेगा तो आपको जाने देंगे अंदर, आपसे आपका गोत्र पूछेंगे कौन सा गोत्र है।
मगर जो भक्त है उनका गोत्र ही बदल जाता है, है ना। वो किसी ब्राह्मण कुल के नहीं है, किसी शूद्र कुल के नहीं है, कौन से क्या, क्या गोत्र हो जाता है? अच्युत गोत्र, है ना। अच्युत मतलब जो भगवान का गोत्र है वो अच्युत है, ही इज इनफॉलिएबल, वो कभी गिरते नहीं है। ऐसे भक्त भी अच्युत गोत्र के बन जाते हैं। तो आप जाके बता सकते हैं, अगर आपसे पूछा गया ना, अगर आप लगते हैं ईरानियन लगते हैं, आप स्पेनिश लगते हैं आप, तो आपका गोत्र पूछे तो क्या गोत्र है, वो समझ जाएगी इस कौन वाला है। <laughs> जा भाई तो अंदर जा। तो जगन्नाथ मंदिर में सबको प्रवेश नहीं है। कई बार लोग ये प्रश्न पूछते हैं ऐसा क्यों, भेदभाव क्यों होता है धर्म के नाम पे ना? भगवान को तो सबके लिए सम है, पंडिता समदर्शिना समोहम सर्वभूतेषु, तो भगवान सबको अंदर क्यों नहीं जाने देते हैं? इतना भेदभाव क्यों होता है ना? ये तो जगतनाथ हैं। तो एक्चुअली में हाँ वो जगतनाथ हैं, मगर जो पुरी के लोग हैं जगन्नाथ जी से बड़े आ सकते हैं, वो उनके दिलो जान है, वो उनके प्राणनाथ हैं, वो उनके बिना रह नहीं सकते। तो एक्चुअली कहीं वर्णन है कि उड़िया शास्त्रों में, जो इनके यहाँ के लौकिक, अ, शास्त्र हैं, कि एक समय आएगा कि बाहर से कुछ लोग आएंगे, ऐसे ब्रैकेट में लिखा हुआ रशियन लोग आएंगे ना, फॉरेनर लोग आएंगे और जगन्नाथ जी को चुरा के ले जाएंगे। तो इसलिए वो बड़े डरे हुए रहते हैं कि हम जगन्नाथ जी होते हमारे बिलव्ड हैं, इनके बिना हम रह नहीं पाएंगे, तो भैया किसी को अलाउ ही नहीं करेंगे हम, चोरी तो दूर की बात, तुम अंदर जाके देखो, है ना। तो इस भाव से वो किसी और को अलाउ नहीं करते, मगर भगवान तो कृपालु हैं, है ना। तो भगवान बोलते हैं ठीक है अंदर नहीं आप आओगे तो क्या करूंगा, मैं बाहर आ जाऊंगा। तो वही जगन्नाथ जो अंदर बैठे हैं बाहर आ जाते हैं पतित पावन जगन्नाथ के रूप में। तो एक, अ, राजा थे, राजा रामचंद्र देव, जगन्नाथ जी के बहुत ही प्रिय भक्त थे, बहुत धर्मनिष्ठा से उनकी भक्ति करते थे। मगर एक बार एक मुगल शासन आया, शासक आया ताकी खान, और ताकी खान ने राजा रामचंद्र देव को कैद कर लिया। अब इनको बाहर निकलना है, जगन्नाथ जी की सेवा करनी है, तो क्या किया उन्होंने, अ, ताकी खान के माध्यम से जो इस्लाम धर्म है वो स्वीकार कर लिया, नहीं तो मार देता, बोले अब जीवन ही नहीं रहेगा तो जगन्नाथ जी की सेवा कैसे करूंगा, तो ठीक है इस्लाम धर्म स्वीकार कर लेता हूँ। और फिर, अ, जो उसकी बहन है ताकी खान की, उससे विवाह कर लिया, रिजिया। अब क्या हुआ, धर्म परिवर्तन कर लिया तो अब मंदिर में एंट्री बंद है। मगर प्रतिदिन जाता था जगन्नाथ जी के समक्ष, उनके मंदिर के बाहर ही उनसे प्रार्थना करता था कि जगन्नाथ जी अपनी कृपा प्रदान करिए, अपनी कृपा प्रदान करिए। और फिर रात को स्वप्न में आते हैं जगन्नाथ जी और बोलते हैं कि क्या करो, तुम मेरा विग्रह बनाओ, जैसे जगन्नाथ का अंदर विग्रह है वैसे विग्रह बनाओ। और पुजारी के स्वप्न में भी आते हैं कि मेरा भक्त आएगा, वो विग्रह बना के लाएगा, तो क्या करो, उसको मंदिर के बाहर ही स्थापित कर दो। तो तब से वो जगन्नाथ जी का विग्रह बाहर स्थापित है, जिसका नाम है पतित पावन जगन्नाथ। और फिर म-, अ, जगन्नाथ जी बोलते हैं रामचंद्र देव को कि जो फल आपको अंदर वाले जगन्नाथ जी का दर्शन करने को मिलेगा, वही फल आपको इस पतित पावन जगन्नाथ जी का दर्शन करने को मिलेगा। जगन्नाथ स्वामी की।
ये जगन्नाथ जी बोले तुम नहीं आओगे मेरे पास तो मैं आएँगे, जहां जहां जाओगे पीछे पीछे आएंगे। और तो और जगन्नाथ जी बोलते हैं छोड़ो ये घर बार, छोड़ो ये ऐश्वर्य, छोड़ो ये आसन, छोड़ो ये सिंहासन, छोड़ो ये महल, तो मैं तो तुम्हारी गलियों में आ जाऊंगा। तो वही जगन्नाथ जी इतने कृपालु बन जाते हैं, अपना रथ सिंहासन छोड़कर एक रथ पे बैठ जाते हैं और गली गली कूचों में जाते हैं अपना दर्शन देने के लिए। उन गलियों में जहाँ पे दुर्गंध आती है, जहाँ पे नालियां बहती हैं ना, जहाँ पे मांस मच्छी खाया जाता है, वहाँ पे जगन्नाथ जी उतरने को तैयार हैं, निकलने को तैयार हैं। वो जगन्नाथ जो त्रिभुवन के नाथ हैं, चौदह भुवनों के नाथ हैं, वो जगन्नाथ अपना सब कुछ त्याग कर, अपनी भगवत्ता त्याग कर ना, एक छोटा सा एक तुच्छ रूप लेके रथ पे सवार होके सबको अपना दर्शन देते हैं। रथ यात्रा महामहोत्सव की। तो जो रथ यात्रा है वो जगन्नाथ जी की कृपा ही है। एकमात्र कृपा को देने के लिए जगन्नाथ जी अपने रथ, रथ पे सवार होते हैं, अपना सिंहासन छोड़ते हैं। तो फिर जब आप जाएंगे अंदर तो सामने ही आपको एक पत्थर दिखेगा। तो वहां सीढ़ियां हैं, तो सीढ़ियों में शुरुआत में ही एक सीढ़ी पे आपको एक पत्थर दिखेगा, काला पत्थर है जो यमशिला कहलाता है। लक्ष्मी जी ने बोल दिया था यमराज को, निकल लो भैया, अब तुम्हारी दुकान बंद हो गई है, तुम्हारे बिजनेस नहीं चलने वाला यहाँ, ये जगन्नाथपुरी है, यहाँ पे यम का कोई काम नहीं है, तो आप निकल जाइए बाहर ना। उनको पूरा स्पेस आउट कर दिया लक्ष्मी देवी ने कि ये मेरा श्री मंदिर है, ये श्री जगन्नाथपुरी है, मेरा स्थान है, यहाँ पे यम का कोई काम नहीं है, आप निकल जाइए। तो महाराज रो रहे हैं ना, बड़े घिसपिट रहे हैं कि मैं क्या करूंगा, मेरी दुकान बंद हो जाएगी, मेरी भी तो सेवा है कुछ। तो फिर जाके जगन्नाथ जी क्या बोलते हैं कि ठीक है, क्या करो, एक पत्थर के रूप में छिप जाओ, ये सब लोग आएंगे, पापी धापी लोग आएंगे, पूरे पाप करके जन्मों जन्मों के पाप लेके आएंगे जगन्नाथपुरी एक दिन मेरे पास, और फिर मेरे दर्शन करने से क्या होगा, इनके सारे पाप चूर चूर हो जाएंगे, सब भस्म हो जाएंगे, और ये पुण्य कमा के जाएंगे, भक्ति के लेके जाएंगे। और तुम क्या करना, वहां पे एक चोर के रूप में बैठे रहना है, पत्थर के रूप में, और फिर क्या करना, चुराते रहना, इनकी सुकृति चुराते रहना, इनका जो भी सुख है, इनका जो भी, अ, पुण्य है, वो सब चुराते रहना। तो जाते हुए क्या करना है, यमराज के ऊपर पैर रख सकते हो आप, ना कि यमराज का कोई चलता नहीं है यहाँ पे जगन्नाथपुरी में। जब वापस आएंगे मगर तो फिर बचना है ना, उस शिला पे पैर नहीं रखना है, तो यमराज जी आपका कुछ पुण्य वो चुरा लेंगे। तो इस ऐसी मान्यता है यहाँ पर, अ, अ, लौकिक। फिर आप चलेंगे तो फिर बाईस सीढ़ी आती है, है ना, है तो बाईस सीढ़ी, बाईस पहाड़ बोला जाता है, मगर गिनेंगे तो उन्नीस ही मिलेगी, क्योंकि उन्नीस यहाँ पे है, तीन आगे चल के है जगन्नाथ मंदिर में, तो पूरी काउंट करके बाईस पहाड़ बोला जाता है।
तो बाईस सीढ़ियाँ क्यों हैं? तो बताया जाता है कि सतयुग में मंदिर बना था, तो सतयुग में जो मंत्र होता था वो क्या होता था? श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासु। तो इसको आप गिनेंगे तो पूरे बाईस अक्षर हैं। तो सतयुग के मंत्र को रिप्रेजेंट करने के लिए बाईस सीढ़ियां आती हैं। और साथ साथ बताया जाता है कि जो हमारे शरीर के बाईस दोष होते हैं उन सब का खंडन हो जाता है जो भी व्यक्ति इन बाईस सीढ़ियों को चढ़ जाता है। पहले के समय में आनंद बाजार नहीं हुआ करता था, बाद में बना है। तो क्या करते थे, सब लोग इन्हीं सीढ़ियों पर बैठ के प्रसाद पाते थे। और अभी भी बहुत सारे ब्राह्मण मिलेंगे वहाँ पे जो वहाँ पे श्राद्ध करा रहे होंगे, तर्पण करा रहे होंगे। तो बहुत ही पावन है ये सीढ़ियाँ। बताया जाता है कि जो इन सीढ़ियों पे बैठ जाता है ना, उसको केवल्य की प्राप्ति हो जाती है। और जो व्यक्ति इन सीढ़ियों पे लेट जाता है वो फियरलेस हो जाता है, उसको अभय मिल जाता है, उसके जितने भी दोष हैं सब नष्ट हो जाते हैं, सारी दोष दुर्भावनाएं चली जाती हैं केवल सीढ़ियों पर लेटने मात्र से। तो हम जाएंगे जगन्नाथ मंदिर, तो जब वापसी में आएंगे तो वापसी में क्या करेंगे, लेटते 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 हम उन बाड़ी सी बाईस सीढ़ियों पे नीचे उतरेंगे और फिर यमराज जी के पास आएंगे, उनको प्रणाम करेंगे, सॉरी हमें आपसे कुछ लेना देना नहीं है, साइड से निकलेंगे और फिर इस प्रकार हम एग्जिट करेंगे। तो जैसे ही आप सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं तो दो तीन सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद ही लेफ्ट साइड पे बैठे हैं काशी विश्वनाथ। तो शिव जी बैठे हैं। शिव जी की क्या काम करते हैं? द्वारपाल का, क्षेत्रपाल है वो। तो एक क्षेत्रपाल है जो भुवनेश्वर में है लिंगराज महादेव के रूप में, और ऐसे ही यहाँ पे भी जगन्नाथ मंदिर के प्रवेश करने के साथ ही वहां पे गार्ड बैठे हैं शिव जी के रूप में, द्वारपाल के रूप में। तो वो देखते हैं कि किसको अलाउ करना है, किसको नहीं करना। तो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर हैं, सीएसओ हैं, वहाँ पे बैठे रहते हैं। उनके बड़े सारे और एजेंट हैं पूरे जगन्नाथ मंदिर में विराजमान है, बट ही इज ना यहाँ पे ऑफिस, हेड ऑफिस है काशी विश्वनाथ में, वहीं से कंट्रोल करते हैं शिव जी। फिर आप सीढ़ियाँ चढ़ेंगे आगे चल के, तो सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद लेफ्ट साइड पे एक बहुत बड़ा वृक्ष है, वट वृक्ष है, और इस वट वृक्ष का आप प्रणाम कर सकते हैं। कल्प वृक्ष कहा जाता है। भगवान के भक्त थे बंधु मोहंती, जिनकी कथा हम बाद में सुनेंगे। तो बंधु मोहंती के लिए भगवान क्या किए, सोने की प्लेट में प्रसाद लेके आए थे खुद स्वयं। तो यहीं पे इस वट वृक्ष के नीचे वो लेटे हुए थे, जगन्नाथ जी ने उनको वो प्रसाद दिया था, अपना प्रसाद दिया था। और वही आसपास ही वहाँ पे बट गणेश भी हैं, बट जगन्नाथ भी हैं और शिव जी के मंदिर भी हैं। फिर थोड़ा और आगे चलेंगे आप लेफ्ट साइड पे, तो फिर आगे चल के दक्षिण द्वार आएगा, साउथ गेट आएगा, और वहां पे पास में है जगन्नाथ जी की महा किचन। तो ये बहुत बड़ी किचन है जिसमें सात सौ तिरपन चूल्हे हैं, सेवन फिफ्टी फोर, है ना, जिसका जो स्क्वायर फीट में five by five square feet है और उसकी ऊंचाई है।
और उस पूरी किचन में हज़ार से ज़्यादा वर्कर्स काम करते हैं, कार्यरत है, सेवा करते रहते हैं, जिसमें 500 <clears throat> डायरेक्ट कुकिंग करते हैं और जो 500 हैं वो बाकी कटिंग फटिंग करते हैं जगन्नाथ जी के भोग के लिए। और वहाँ पे एक गहरा कुआँ है, तो कुएं में कोई मोटर नहीं लगा रख रखी है, वहाँ पे बाल्टियों से पानी निकाला जाता है और बहुत ही मीठा पानी है, उसी से कुकिंग होती है। और जगन्नाथ जी की जो किचन है बिल्कुल ट्रेडिशनल किचन है, वहाँ पे कोई आपको ग्राइंडर नहीं मिलेगा, कोई मिक्सर नहीं मिलेगा, है ना। वहाँ पे जो कूटना पूटना है तो वहीं पे नॉर्मल अपनी जो चक्की रहती है या जो कूटने वाला होता है वहीं से सारी चटनियाँ बनती हैं, कूटना पीसना होता है। और जितने भी बर्तन हैं सब मिट्टी के बर्तन हैं, तो हांडियाँ होती हैं बड़ी बड़ी, उसमें जगन्नाथ जी को <clears throat> का भोजन पकाया जाता है। और सुना आपने ना कि जो, जो कुकिंग होती है कैसे होती है, एक के ऊपर एक हांडियाँ रखी जाती हैं और सबसे पहले जो सबसे ऊपर है वो कुक हो जाता है। तो अद्भुत किचन है वहाँ पे जगन्नाथ जी की। तो एक्चुअली मैं बोलते हैं कि जगन्नाथ जी की किचन नहीं है, किसकी किचन है ना, लक्ष्मी जी की किचन है। और स्वयं लक्ष्मी देवी वहाँ पे प्रसाद कुकिंग करती है, क्योंकि लक्ष्मी एक्सपर्ट है, हर चीज में एक्सपर्ट है, भगवान को कैसे प्रसन्न करना है वो जानती है। इतनी बड़ी किचन है कि लाखों लोग, एक लाख लोगों का प्रसाद बन सकता है वहां पे, वन लाख। और कभी प्रसाद कम नहीं पड़ता है। पच्चीस क्विंटल से लेके सौ क्विंटल तक हर रोज वहां पे राइस कुक बनता है, हंड्रेड क्विंटल, सोचिए। और जगन्नाथपुरी की मान्यता है कि यहाँ पे जो भी आया है कभी भूखा नहीं गया, हमेशा जगन्नाथ जी का प्रसाद उपलब्ध रहता है। There is never a time कि कोई भूखा गया हो। और वहाँ पे बहुत ध्यान दिया जाता है स्टैंडर्ड्स का, शुद्धता अशुद्धता का, शुचि मुचि का। तो जब ये कुकिंग हो जाती है तो जो भी पंडे हैं जो भोग लेके जाते हैं तो क्या करते हैं, पूरा कपड़ा बांध के जाते हैं अपने मुंह पर, है ना, ताकि कुछ भी गिरे ना उस भोग में, नहीं तो वो अशुद्ध हो जाएगा। कुछ भी अगर वो अशुद्धि होती है तो फिर दोबारा से वो सारा भोग बाहर निकाला जाता है, नया भोग बनाया जाता है। हल्की सी भी अशुद्धि आ जाएगी, क्योंकि जगन्नाथ जी को बिल्कुल भी कोई अशुद्धि ऑफर करते नहीं करते हों। और लक्ष्मी जी स्वयं कुकिंग करती है यहाँ पर। और हर रोज सुबह वहाँ पे पहले यज्ञ होता है, कुकिंग से पहले यज्ञ होगा, फिर ठाकुर जी का आह्वान होगा उसमें, और फिर जो यज्ञ की अग्नि प्रज्वलित होती है उस अग्नि को वैष्णव अग्नि के रूप में लिया जाता है और फिर उस पर कुकिंग चालू होती है। कुकिंग के जो चूल्हा चलता है उस यज्ञ की अग्नि से, निकली हुई अग्नि से उसको जलाया जाता है। और फिर ये किचन है, किचन के बाद फिर आप आगे जाएंगे तो वहाँ पर एक पत्थर है जो बताया जाता है कि रत्न जो मंडप है उसी से निकला हुआ है। जो भगवान जहाँ पे विराजमान है वहाँ से एक पत्थर गिरा था, वो पत्थर वहाँ पे रखा हुआ है। वो पत्थर बताते हैं कि आप एक कान इस साइड पे रखिए, एक कान उस साइड पे रखिए तो आपको सब कुछ सुन जाएगा ना। पत्थर के अंदर से वहाँ पे साउंड पास ऑन होती है।
फिर और आगे जाएंगे, वापस आ जाएंगे तो एक बहुत बड़ा मंडप है जिसको मुक्ति मंडप बोला जाता है। तो वहां पर छप्पन ब्राह्मण पंडे बैठे होते हैं और ये जो पंडा मंडप की हाइट है वो उतनी ही है जो रत्न सिंहासन की हाइट है। जगन्नाथ जी जहाँ पे अंदर विराजमान है उसको रत्न मंडप बोला जाता है, रत्न सिंहासन बोला जाता है। तो वो हाइट पे है एक। तो बाहर की तरफ, मंदिर के बाहर की तरफ ये मुक्ति मंडप है, वहां पे भक्त बैठते हैं, पंडे बैठते हैं, उसकी हाइट भी रत्न सिंहासन के बराबर ही है। तो भगवान बताना चाह रहे हैं कि जहां पे मैं बैठूंगा मेरे भक्त भी वहीं बैठेंगे ना, उनका औहदा मेरे से नीचे नहीं है बल्कि वो तो मेरे से ऊपर है। अहम भक्त पराधीनो ही स्वतंत्र युद्धिजा साधु भी ग्रस्त युद्धो भक्त भक्त जना प्रिया। ना, मेरे भक्त मुझे बहुत प्रिय हैं और मेरे भक्तों के भक्त मुझे बहुत ज्यादा प्रिय हैं। फिर आगे चलकर एक और मंडप आता है जिसको कैवल्य मंडप बोला जाता है। तो यहाँ पे जो जगन्नाथ जी का प्रसाद बच जाता है उसको सुखाया जाता है। और आगे बढ़ेंगे तो फिर रोहिणी कुंड आता है। ये वही कुंड है जहां पर महाराज इंद्रद्युम्न के मंत्री पहुंचे थे विद्यापति। विश्ववासु उनको लेके गए थे ऊपर नील माधव का दर्शन कराने के लिए। तो वो पूजा अर्चना कर रहे थे, ऑफर कर रहे थे कुछ धूप दीप अगरबत्ती। और फिर इतने विद्यापति ने देखा कि वहां पे सामने कुंड है, कुंड के ऊपर वो वृक्ष है, उस वृक्ष पे कौवा बैठा है। और कौवे ने क्या क्या किया, कौवा नीचे गिर गया उस कुंड में। तो थोड़ा विरह कर रहे हैं, थोड़ा वहां पे दुखी हो रहे हैं विद्यापति, मगर देखा कि कुंड से एक व्यक्ति निकल रहा है, चतुर्भुज उसका रूप है, चार भुजा रूप। तो क्या हुआ, वो कौवा चतुर्भुज रूप लेके निकला। That means उसका उद्धार हो गया उस कुंड में गिरने से। तो फिर जाके विश्ववासु से पूछा विद्यापति ने, तो बताया कि ये बहुत ही दिव्य कुंड है। ये जो कुंड है इसी में से सारा प्रलय का सारा जो जल है वो निकलता है। जब प्रलय होती है तो रोहिणी कुंड से सारा जल निकलता है और पूरे ब्रह्मांड को वो मर्ज कर देता है, सबमर्ज कर देता है। और बाद में जब वो प्रलय खत्म होती है तो वो सारा पानी वापस इस रोहिणी कुंड में जाके विलीन हो जाता है। तभी वो कुंड तो नहीं है, बट वहां पे थोड़ा सा उसका चरणामृत दिया जाता है, वो आप स्वीकार कर सकते हैं रोहिणी कुंड का। और फिर आगे पहुंचेंगे तो वहां पे एक जल क्रीड़ा मंडप है जहां पे रुक्मिणी विवाह होता है और उसको भीतरी चंदन यात्रा मंडप भी बोला जाता है। तो जगन्नाथ जी का एक जो मेन उत्सव है चंदन यात्रा, वो नरेंद्र सरोवर में मनाई जाती है। जगन्नाथ जी के उत्सव विग्रह को नरेंद्र सरोवर में लेके जाया जाता है, मगर मंदिर के अंदर भी चंदन यात्रा मनाई जाती है। तो इस स्थान पर जो जल क्रीड़ा मंडप है यहाँ पर भीतरी चंदन यात्रा होती है। फिर आगे चलेंगे तो वहां पर बिमला देवी का मंदिर है।
कौन है बिमला देवी? पार्वती है। और बिमला देवी को स्वयं भगवान से ये आशीर्वाद मिला था कि जो मेरा पहला भोग निकलेगा, मेरा प्रसाद निकलेगा, उसके पहले जो भागी होंगे वो आप होंगे। सबसे पहले आपको मिलेगा, उसके बाद जगत को मिलेगा। तो बिमला देवी वहां पे विराजमान है। <clears throat> उसके सामने कुआं है बिमला देवी के मंदिर के सामने, जिसको यमुना कुआं बोला जाता है। और राधा मदन मोहन जो एक उत्सव विग्रह है जगन्नाथ जी के, उनको इसके यमुना के जल से स्नान कराया जाता है। और आगे बढ़ेंगे तो राइट साइड पे एक छोटा सा नीचे, जैसे मंदिर की दीवार है, उसके नीचे एक, एक, अ, कैबिन सा बना हुआ है, या तो बोले कि जेल से ऐसी बनी हुई है, बाड़ी लगी हुई है। उसके अंदर एक देवी बैठी है जिनका नाम है एकादशी देवी। तो उनको बांध के रखा हुआ है मंदिर के अंदर। मतलब कि एकादशी का कोई रोल नहीं है जगन्नाथपुरी में, एकादशी को बांध दिया जाता है। तो यहाँ के जो पंडे हैं वो बताते हैं कि जगन्नाथपुरी में अगर कोई फास्ट करता है तो लक्ष्मी देवी की कृपा से विहीन हो जाता है, लक्ष्मी देवी उससे रुष्ट हो जाती है। बोले मेरे घर में आके यहाँ पे, यहाँ पे उपवास कर रहे हो, सॉरी ना, यहाँ तो जगन्नाथ जी की कृपा मिलेगी, जगन्नाथ जी का प्रसाद मिलेगा, तो दबा के पाओ, नो फास्टिंग इन जगन्नाथपुरी। तो यहाँ के जितने भी लोकल लोग हैं वो सब जगन्नाथ जी का प्रसाद पाते हैं एकादशी के दिन। वैसे तो अन्न में क्या होता है उस दिन, पाप होता है एकादशी में, मगर जगन्नाथ जी के जो भक्त हैं वो जब जगन्नाथ जी का प्रसाद पाते हैं तो उनको मुक्ति मिलती है एकादशी के दिन भी। मगर हमें अपनी परंपरा को फॉलो करना चाहिए, ये नहीं कि हम भी एकादशी को आए तो यहाँ पे अन्न लें। We should follow our custom, है ना, जो भी हमारा वैदिक संप्रदाय है, वैष्णव संप्रदाय है, we should maintain that ना, क्योंकि जगन्नाथ जी के पंडे वो ना, जगन्नाथ जी के बहुत निजी हैं ना, उनको ये नियम कानून को फॉलो करने की आवश्यकता नहीं है। कई बार लोग जगन्नाथपुरी में आते हैं ना, मगर जब श्रद्धा थोड़ी कमजोर होती है तो यहां से बड़े रुष्ट होकर चले जाते हैं, बड़े परेशान हो जाते हैं जगन्नाथ जी के पंडों से। बोले क्या है ये तो, है ना, ये तो पूरा प्रोपेगेंडा बना रखा है ना, पैसा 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 चाहिए बस इन लोगों को ना, बार बार दक्षिणा मांगते रहते हैं, हर एक गेट पे बैठे हैं, हर एक मोड़ पे बैठे हैं। तो कई बार हमारी श्रद्धा बड़ी, क्योंकि बड़ी कोमल श्रद्धा है, तो उस पर वार हो जाता है कि क्या है ये तो ये, ये, ये धर्म का संस्थान है, मगर यहाँ पे ये क्या चल रहा है, समझ नहीं आती। कई बार क्रोधित भी हो जाते लोग। देखे ना जगन्नाथ जी के पंडे ऐसे तो हट्टे खट्टे होते हैं, बस एक बार आपके सामने अड़ गए तो फिर तो बिना पैसे लिए जाने देंगे। एक बार मेरे साथ हुआ था, शुरू शुरू में जब आया था तो हमें जगन्नाथ जी के जो बिल्कुल अंदर वाला पोर्शन है, रत्न मंडप जो है, वहां पे जाने का मौका मिला।
तो वहाँ पे अंदर हम प्रदक्षिणा कर रहे थे तो बिल्कुल काला है, बिल्कुल पत्थर भी बिल्कुल काला है, सब कुछ काला है, बिल्कुल हल्की सी लाइट कहीं लगी होती है, वो भी दिए वगैरह से। तो पीछे जब जा रहे थे तो बिल्कुल काला है सब कुछ। वहाँ पे देखा तो जगन्नाथ जी के पंडा ऐसे खड़ा हुआ है, हाथ रख के, छोटी सी इतनी सी जगह है और उसमें ऐसे हाथ रख के खड़ा हुआ है। मतलब समझ लो जागे जाना है तो दक्षिणा दो, उसको बिना जाने देंगे। तो सब, सब लोग दे रहे थे, पर मैं अड़ा हुआ था कि दूंगा नहीं इसको, कुछ भी हो जाए जान दे दूंगा, इसको पैसा नहीं दूंगा। तो क्या किए, मैं ऐसे ही अड़ा हुआ था, जाने दे रहा था, तो कई बार ना वार भी कर देते हैं आपको, इधर से मारेंगे उधर से मारेंगे। तो यहाँ पे ऊपर वाली जेब में पैसा था, उसको दिख गया, तो उसने मेरे से बिना पूछे निकाल लिया और आगे भेज दिया। पीछे लोग भी ये बोल रहे थे कि चल आगे चल, तू कब तक अड़ा रहेगा, तो आगे भेज दिया। तो बाद में जाके मैं डिस्कस कर रहा था भक्तों से, तो थोड़ा सा अहंकार पे चोट भी लगी थी कि भैया ये क्या तरीका हुआ, तो अंदर से निकाल लिया आपने। तो एक भक्त ने बड़ा अच्छा बताया, बोले देखो ये जो जगन्नाथ जी के पंडे हैं, ये जगन्नाथ जी के बहुत प्रिय हैं, बहुत निजी है, तभी तो उनको मौका मिला है धाम में रहने का, है ना? हम कहाँ पे रहते हैं, वो गली सली दिल्ली में रहते हैं हम लोग, हेली स्मेली डली, वहाँ पे कहीं जन्म हुआ हमारा आसपास ना, पूरा जीवन पाप करते हुए आए हैं। मगर ये जगन्नाथ जी के पंडे ना, इनका जन्म भी यहीं पे हुआ है ना, पूरे समय जगन्नाथ जी की सेवा करते रहते हैं। They are fully Jagannath conscious. बेशक उनका हुलिया कुछ अलग होगा, बेशक मुंह में पान होगा ना, कुछ आपको बार बार मार रहे होंगे, आपसे पैसा ले रहे होंगे, बट फाइनली है कौन वो? और उनका जो ओरिजिनल स्वरूप है वो जगन्नाथ जी के भक्त हैं। तभी तो जगन्नाथ जी ने अपने घर में उनको स्थान दिया है। हाँ, जगन्नाथ जी के पर्सनल सर्वेंट्स हो। अब जो पर्सनल सर्वेंट होता है ना, वो मूड जानता है, बॉस का मूड जानता है। और जगन्नाथ जी का मूड क्या है? सबको कृपा देना। मगर हम कलयुग के लोग हैं, हम तैयार नहीं जगन्नाथ जी की कृपा लेने के लिए। हमने अपने आसक्तियों को पकड़ा हुआ है, छोड़ना नहीं चाहते। आसक्ति मतलब जो आसक्ति है जो जा नहीं सकती, हमने खुद पकड़ा हुआ उनको, छोड़ेंगे नहीं, छोड़ेंगे नहीं। और सबसे ज्यादा आसक्ति किसके साथ है हमारे? पैसे के साथ। सब कुछ दे सकते हैं हम, पैसा नहीं दे सकते, है ना। किडनी ले लो, सब कुछ ले लो, पैसा नहीं देंगे हम, अड़े रहेंगे। तो अब जगन्नाथ जी के पंडे क्या करते हैं, जगन्नाथ जी के एजेंट बनकर जो हमारी सबसे प्रिय चीज है उसको पकड़ लेते हैं। बोले जब तक ये लोग ये नहीं छोड़ेंगे ना, तब तक ये मेरे पास जगन्नाथ जी के पास नहीं आ पाएंगे। तो इसलिए क्या करते हैं, बार बार हमारे पैसों के ऊपर वार करते हो, बोले ये तो, तो वो भी क्या करेंगे, जगन्नाथ जी की सेवा में लगा देंगे ना, अपने पालन अपने परिवार के पोषण में लगाएंगे। पूरा परिवार भी क्या कर रहा है, जगन्नाथ जी की सेवा कर रहा है। जिस प्रकार हम देख सकते हैं कि ये जो देवी देव पंडे हैं, ये नॉर्मल साधारण लोग नहीं है, ये देवी देवता ही हैं, बहुत बड़े भगवान के भक्त हैं जिनको मौका मिला है जगन्नाथपुरी में आने का, और वो भी अपनी एक सेवा कर रहे हैं, आपसे दक्षिणा ले रहे हैं आपको बंधनों से मुक्त करने के लिए।
ओके, <coughs> तो कहाँ तक पहुँचे थे हम? एकादशी देवी, है ना। तो Jagannath Puri में कोई फास्टिंग नहीं है, सब, अ, jagannath जी का प्रसाद पाते हैं और जो उनकी कृपा प्राप्त करते हैं। फिर आगे चल के एक मंदिर है, कांची गणेश का मंदिर। तो राजा पुरुषोत्तम देव ये कांची गणेश को लेके आए थे। जब कांची में गए थे तो वहाँ कांची नरेश को उन्होंने प्रा-, परास्त किया था और फिर इस विग्रह को लेके आए थे कांची गणेश को। और फिर आगे चल के वेस्ट गेट आता है, पश्चिम, अ, द्वार आता है जगन्नाथ मंदिर का, और वहाँ पे एक म्यूजियम है, jagannath जी का म्यूजियम है, आप देख सकते हैं उसको। और jagannath जी के हार भी यहाँ पर बनाए जाते हैं इस द्वार के पास। और आगे बढ़ेंगे तो वहाँ पे नरसिंह देव का मंदिर आता है और पास में ही एक हनुमान जी का मंदिर आता है जिनका नाम है कनपटी हनुमान। तो jagannath जी कंप्लेंट करते हैं, बोले लक्ष्मी देवी आपके घर में तो रह रहा हूं मगर यहाँ पे मेरे को नींद नहीं आती है। क्यों? क्योंकि समुद्र के बहुत पास है, समुद्र की लहरें बार बार आती हैं और मैं बड़ा सेंसिटिव हूँ ना, भगवान बड़े सेंसिटिव है ना डीलिंग से, क्या बोलते हैं, बस हल्का सा कुछ अल्प मात्र आप मेरी सेवा कर दो, मैं दौड़ दौड़ के आ जाऊंगा आपके पास। तो ऐसी हल्की सी आवाज आती है समुद्र की, तो jagannath जी विचलित हो जाते हैं। तो क्या करें फिर? तो लक्ष्मी देवी ने बोला कि थोड़ा पीछे जाओ भैया, समुद्र जी आप पीछे जाओ। समुद्र कौन है? पिता है लक्ष्मी देवी के। तो पहले तो समुद्र को पीछे भेजा, उसके बाद भी देखा कि अभी भी आवाज कम नहीं हो रही है, तो फिर लगा दिया हनुमान जी को सेवा में। हनुमान जी यहाँ बैठे रहो और दीवार पे कान लगा के बैठा, इसलिए उनका नाम है कनपटी हनुमान। अपना कान दीवार पे लगा के बैठे हैं और जैसी समुद्र की आवाज आएगी तो समुद्र को पीछे कर देंगे। इसलिए जगन्नाथ मंदिर में आपको समुद्र की आवाज नहीं आएगी, क्योंकि हनुमान जी बैठे हैं, वो गार्ड कर रहे हैं कि ताकि उनके जो ठाकुर हैं jagannath जी, उनको कोई, अ, अ, विपत्ति ना आए, कुछ उनको प्रॉब्लम ना आए। ओके, <clears throat> फिर आगे चल के खीरचोर गोपीनाथ का मंदिर आता है ना। वैसे तो खीरचोर गोपीनाथ ओरिजिनल जो विग्रह कहाँ पे है? रेमुणा में है, यहाँ से लगभग पाँच छः घंटे दूर है, बट उसी का एक, अ, प्रति भू विग्रह यहाँ पर खीरचोर गोपीनाथ इधर मंदिर में है, जगन्नाथ मंदिर में। सरस्वती का विग्रह है, नील माधव का विग्रह भी है। फिर थोड़ा और आगे जाएंगे तो लक्ष्मी देवी का मंदिर है, और लक्ष्मी देवी का मंदिर बिल्कुल वैसे ही है जगन्नाथ मंदिर जैसा। जगन्नाथ मंदिर में चार मंडप है, ऐसे लक्ष्मी देवी के मंदिर में भी चार मंडप है। और इस स्थान पे भक्तिविनोद ठाकुर और, अ, शंकराचार्य उन सबने बैठ के भजन कीर्तन किया है, यहाँ पे कीर्तन किया करते थे। तो कोई कीर्तन का क्षेत्र है, लक्ष्मी देवी के मंदिर में बैठकर jagannath जी के लिए कीर्तन करते थे। और सेपरेट किचन भी है लक्ष्मी देवी का। और आगे बढ़ेंगे तो एक स्थान आता है कोयला वैकुंठ। कोयला वैकुंठ क्या है? ये jagannath जी का समाधि है। तो jagannath जी अपना शरीर त्याग करते थे ना, तो जो पुराना शरीर है, दारू है, वो उसको यहाँ पर रखा जाता है, उनकी समाधि बनाई जाती है, इसको बोलते हैं कोयला वैकुंठ। तो यहाँ पर तुलसी बगीचा भी है।
और हर दो आषाढ़ के बाद जगन्नाथ जी का एक स्वरूप बदलता है, उसको नवकलेवर बोला जाता है। और आगे बढ़ेंगे तो तपस्वी हनुमान जी का मंदिर है वहां पर, अष्टभुजा वाला। और फिर हम पहुंच जाते हैं फाइनली नॉर्थ गेट के पास। नॉर्थ गेट के पास हम पहुंचते हैं। शी-, वहां पे शीतला माता मंदिर है, तो उसके सामने एक कुआं भी है जिसको शीतला कुआं बोला जाता है। पूरे साल वो बंद रहता है, मगर साल में एक बार वो कुआं खुलता है जिसमें जगन्नाथ जी के लिए, अ, सोने के जो बर्तन है उसमें से पानी निकाला जाता है। 108 मटकों में पानी निकाला जाता है और जगन्नाथ जी की स्नान यात्रा में वो पानी यूज होता है। तो यह है शीतला कुआं। आगे बढ़ेंगे तो फिर एक स्थान है जहां पर चैतन्य महाप्रभु के चरण चिन्ह हैं। चैतन्य महाप्रभु जब जाते थे जगन्नाथ जी का दर्शन करने के लिए तो पूरे भावावेश हो जाते थे। नौ नौ घंटा दर्शन कर रहे हैं जगन्नाथ जी का। और कहां पे दर्शन करते थे? पीछे जो, अ, गरुड़ देव है, स्तंभ है, गरुड़ स्तंभ है, उसके पास। इतने भावावेश में आ जाते थे, अष्ट सात्विक विकार आ जाते थे महाप्रभु को दर्शन करते करते। तो क्या होता था, जो जहां पे हाथ रखते थे, जहां पे पैर रखते थे, वो पत्थर पिघलने लग जाता था। सोचिए, उतना पुराने पत्थर है जो पूरे सब कुछ सहन कर गया ना, सारे वेगों को सहन कर गया, सारे स्टॉर्म्स को सहन कर गया, मगर यहाँ महाप्रभु का जो प्रेम का जो स्वरूप है उसको सहन नहीं कर पा रहा, तो पत्थर पिघल जाता है। तो उस समय जो राजा थे पुरुषोत्तम देव, वो क्या किए, उस पत्थर को उठा के अपने घर ले गए कि महाप्रभु के यहाँ पे चरण चिन्ह है। फिर बाद में भक्तों ने बोला कि अरे अपने घर ले जाओगे तो बाकी लोग दर्शन कैसे करेंगे, तो फिर वो पूरा स्थापित किया गया जगन्नाथ मंदिर में। तो महाप्रभु के चरण चिन्ह है, बिल्कुल ओरिजिनल महाप्रभु के चरण चिन्ह। और आप देखें कि महाप्रभु क्या थे, अजानुलंबित भुजो कनकावतातो, बड़े बड़े लंबे लंबे हाथ थे, बड़े बड़े लंबे पैर थे उनके। तो ऐसी वो पैर देखे तो बहुत लंबा, बहुत बड़ा फुट है उनका, तो उसका दर्शन आपको मिलेगा, वहां पे प्रणाम कर सकते हैं आप। और अभी भी उसकी सेवा अर्चना होती है। भक्ति सिद्धांत महाराज का एक मठ है, वहां से भक्त आते हैं और महाप्रभु के चरण चिन्हों की पूजा अर्चना करते हैं प्रतिदिन। और फिर आगे जाएंगे तो आगे चल के आएगा द मोस्ट अवेटेड आनंद बाजार की। केवल यही स्थान ऐसा है कि जहां पे जगन्नाथ जी के जो प्रसाद है उसका पूरा बाजार लगा दिया, भगवान के प्रसाद का बाजार। और इतने आइटम्स है, इतनी वैरायटी है उस पर, बस आपको देखने देखने भी घंटों लग जाएंगे। अगर आइटम गिनने लग जाए ना कि कितने आइटम है, उसमें आपके पता नहीं कितने घंटों लग जाएंगे कि कितना भोग लगता है जगन्नाथ जी को। दिन में 6 बार 56 भोग लगता है जगन्नाथ जी को। और बताया जाता है कि जितना बनता है वो सारा जगन्नाथ जी को भोग लगता है। जैसे हम लोग तो घर में लाते हैं ना, भोग बनाया कुछ राइस कुकर में, कढ़ाई में, और फिर छोटी सी भगवान की कटोरी लाते इतनी सी, ज़्यादा ना खा जाए वो ना, उसमें थोड़ा सा लगाएंगे ना, और फिर भोग लगा देंगे उनको। मगर यहाँ पे जो जो बड़ी बड़ी हांडियों में जिसमें भी भगवान का भोग बनता है, सारा जगन्नाथ जी को भोग लगाया जाता है, और वो एज it is आ जाता है आनंद बाजार में सब संसार के लोगों के उद्धार के लिए। तो प्रसाद पाने मात्र से हमें जगन्नाथ जी की कृपा मिल जाती है। तो आनंद बाजार में बताया जाता है कि सब नीचे बैठते हैं, कोई आसन नहीं है वहाँ पे, कोई चेयर नहीं है, सब नीचे बैठ के भोजन पाते हैं, चाहे कोई ब्राह्मण हो, चाहे शूद्र हो, चाहे कोई पशु क्यों ना हो, सब वहाँ पे भोजन पाते हैं। तो हम अलग से चर्चा करेंगे जगन्नाथ जी के प्रसाद की, वो अपने आप में पूरा एक विस्तृत टॉपिक है कि जगन्नाथ जी के प्रसाद की महिमा क्या क्या अद्भुत लीलाएं हुई हैं जगन्नाथ जी के प्रसाद के माध्यम से, तो उसके हम अलग से ग्लोरीज डिस्कस करेंगे। <coughs> ओके, फिर फाइनली हम जाते हैं जगन्नाथ जी के दर्शन के लिए। तो जगन्नाथ जी के जब दर्शन करने के लिए जा रहे हैं, जो पूरा मंदिर है, आंतरिक मंदिर है, उसमें चार मंडप हैं। दो मंडप तो हमने बाहर अभी सुने हैं, एक है मुक्ति मंडप जहां पे सारे ब्राह्मण लोग बैठते हैं, और एक है स्नान मंडप जहां पे जगन्नाथ जी का स्नान कराया जाता है स्नान पूर्णिमा के दिन। और अब चार मंडप अंदर हैं। तो जो सबसे पीछे वाला मंडप है उसको भोग मंडप बोला जाता है। तो अंदर जगन्नाथ मंदिर के अंदर एक गरुड़ स्तंभ है, गरुड़ स्तंभ से पीछे एक बड़ा हॉल है जहां पे जगन्नाथ जी को भोग लगाया जाता है। देखिए क्या अद्भुत है भगवान बैठे हैं वहां पे सामने रत्न मंडप में। तो रत्न मंडप आया, फिर उसके बाद आता है नाट मंडप, नाट मंडप के बाद आता है जगमोहन मंडप, जगमोहन मंडप के पीछे आता है भोग मंडप। तो इतनी दूरी है और जगन्नाथ जी यहां बैठे बैठे वहां से भोग पा लेते हैं, और बीच में एक दीवार भी है। अंगानि यस्य सकलेंद्रिय वृत्ति मानती ना, भगवान क्या करते हैं, अपने किसी भी इंद्रिय से कोई भी कार्य कर सकते हैं। तो भगवान को अपने मुख से खाने की आवश्यकता नहीं है, भगवान से कैसे खाते हैं, अपने नेत्रों से खा लेते हैं। तो दूर से दृष्टिपात करते हैं और वहीं पे ही प्रसाद को स्वीकार कर लेते हैं। तो यह है भोग मंडप। और फिर जहां पे गरुड़ स्तंभ है उसको बोला जाता है <coughs> जगमोहन मंडप। ना, पूरे जगत को मोहित करते हैं जगन्नाथ जी वहां से। केवल वहीं से आप दर्शन कर लीजिए, बस आप फिदा हो जाएंगे जगन्नाथ जी के पर, दिल खो बैठेंगे ना कि अब यही मेरे प्राणनाथ हैं, इनके बिना हम रह नहीं पाएंगे। तो यह है जगमोहन। और फिर उससे आगे जाएंगे तो वह है नाट मंडप, नाट्य मंडप भी बोला जाता है। और फिर जो अंदर का सिंहासन है जहां पे जगन्नाथ जी विराजमान है उसको बोला जाता है रत्न मंडप। रत्न सिंहासन है, रत्न जड़ित है। ये भी बताया जाता है कि वो शालिग्राम से बना हुआ है। ओके, तो इसके दो द्वार हैं जगन्नाथ मंदिर के। आप आप उत्तर द्वार से और दक्षिण द्वार से वहाँ से प्रवेश कर सकते हैं। तो जगन्नाथ जी कभी भी बाहर आते हैं तो दो बार बाहर आते हैं। जगन्नाथ जी का मूल विग्रह दो बार बाहर निकलता है उस रत्न सिंहासन से, एक बार स्नान पूर्णिमा के समय और एक बार रथ यात्रा के समय। तो पूरे मूल विग्रह बाहर आते हैं। और जब रथ यात्रा के समय बाहर आते हैं तो जगन्नाथ जी कौन से द्वार से बाहर आते हैं? जो मेन जो द्वार है सिंह द्वार, ईस्ट गेट, वहाँ से बाहर आते हैं। इसलिए वो जो द्वार है बड़ा ही पावन है। हम जो भक्त लोग हैं, वैष्णव हैं, वो सिंह द्वार से ही प्रवेश करते हैं। पहली बात तो वो मोक्ष देने वाला है, तो भक्तों को मुक्ति नहीं चाहिए। मगर क्योंकि जगन्नाथ जी यहाँ से आते जाते हैं, साल में एक बार आते हैं, साल में एक बार जाते हैं, तो इसलिए भक्त लोग भी जगन्नाथ जी का अनुसरण करते हुए उसी द्वार से प्रवेश करते हैं। तो इस प्रकार ये जगन्नाथ जी के मंदिर का वर्णन है। तो हम प्रार्थना करें जगन्नाथ जी से कि हम भी इन सारी लीला स्थलियों का दर्शन कर पाएँ। एक स्थान और है, वहाँ पर षडभुज गौरांग का दर्शन आपको मिलता है, जो चैतन्य महाप्रभु ने सार्वभौम भट्टाचार्य को दर्शन कराया था। तो छह रूप में है, छह भुजाओं वाले हैं चैतन्य महाप्रभु, और उसके साथ वहाँ पर लक्ष्मी नरसिंह देव का मंदिर भी है, तो उसको भी हम दर्शन करेंगे। श्री जगन्नाथ स्वामी की, श्री बलदेव महाराज की, सुभद्रा महारानी की, सुदर्शन जी महाराज की, श्री क्षेत्र जगन्नाथपुरी धाम की, श्री जगन्नाथ मंदिर की, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की। हरे कृष्णा।